सब्सक्राइब करें हमारे यूटीब चनल को और दबाये इस वेल आइकन को हमारा वीडियो सबसे पहले पहले है हेलो फ्रेंड सायम रावल कुमार और आपका फिर से स्वागात है हमार यूटीब चनल पर तो आज मैं जो डिसकस करूंगा वो है आरे सगरवाल की एकसरसाइस 14 की क्वेशन नमर 4 को तो आये देखते हैं कुछिन है दा हाइट ऑफ़ ट्री इस टेन मिटर मतलग क्या कर रही है कि एक कोई ट्री है को ये ट्री है ओके ट्री है जिसकी है टेन मिटर है एक ट्री है जिसकी हाइट किया है तेन मीटर है it is went by the wind in such a way that its top touches the ground and makes an angle of 60 degree with the ground मतलब क्या कर ती है कि ये एक फेल है और हवा चलने के करन इस बीच से कहीं से वेंट कर जाती है हवा चलने के करन बीच से मतलब यह कोई ट्री है और हवा चलने के करन बीच से वेंट तूट जाने के करन वो नीचे रांट को टच करने लगती है मतलब कि कुछ सिटममें जैसे यह पीर है पूरी और पड़ो फितभी कर जाता है और नीचे आजाता है औक beğन कर जाता है मतलब यह जो ए법 ही है नखी है वह वेंट किया और पॉइंट ऊुपर नहीं यह ग्राउड पर अगया है तो अब क्या फाइंड करना है की आड़ वाट है फ्रांण से बॉर्ट से वॉर्टम से कितने हाइट ऊपर मतलब कितने हैट पर वह जो पा रिता वेंट कर गया है तो इसे निकालते हैं सबसे और एंगल दिया किया है हमारा 60 डिग्री ओके जैसा कि हमें पता है AC equal to कितनी है AC equal to 10 meter दी गई है पहले से जो टी की height है वो 10 meter दी गई है हम लोग मान लेते हैं कि BC equal to H height इसे H मान लेते हैं हम लोग क्या मानते हैं H मान लेते हैं इसकी जहां से bent की वहां तक की height हम लोग मान लेते हैं तो हमने पता है कि AC equal to AB plus AC equal to AB plus BC होगी इससे figure से और AC कितनी दी गई है 10 दी गई है और AB की value हमें find करनी है और BC की value हम लोग ने H मान है तो जो AB की value आ जाएगी जो AB की value आ जाएगी वो आएगी 10 minus H मतलब की यह जो हमारी value आई वो 10 minus H आ गई according to this ओके तो अब क्या करेंगे जैसा कि हमें पता है कि कौन सा relation लगाना है हमें पता है कि जो सबसे वड़ी line होती है Hepatenius होती है और most As life upwardorde Circle जो आंगल जिसे टच होती है वो बेस होती है और जो बच Sounds वो perpendicular होती है ओके तो हमें कौनसरे श्रेलाइसं दिया गया हम अहमें तो चीला मतलब मतलब perpendicular और किसमे hypotenuse में रिलेशन निकाल लिया है ओके perpendicular और hypotenuse में रिलेशन निकाल लिया तो जैसा कि हमें पता है perpendicular और hypotenuse की जो रिलेशन देने वाली trigonometrical function है वो एक sign है okay sign theta equal to क्या होती है perpendicular वाई hypotenuse और यहां perpendicular कितनी हो गई bc हो गई okay perpendicular कितनी हो गई bc और hypotenuse क्या हो गया a b okay a b अब sign 60 degree की value यहां रखनी है sign 60 degree equal to bc की value कितना हम लोग मने है एच मने है तो bc के जागा h रख देंगे और a b 10-10-1 तो इसे हम लोग लिग सकते है sign 60 degree की जो value होती है root 3y 2 होती है और यह h और यहां पर 10-10 अब हम लोग इसे cross multiplication करके इसका value find करने की कोसिस करेंगे तो यह cross multiplication करेंगे तो 10 root 3 minus root 3h equal to 2h ओके अब दोनों h को excited कर लेंगे तो 2h पलस इसे बस उधर कर देंगे root 3h और इसे बस इधर ही रखने देंगे इतना आ गया तो 2h जो आ गई यह हमारी जो value आ जाएगी 2h और root 3 की value यहां से हम लोग 1.732h ले सकते हैं और यहां पर root 3 okay और हम लोग add करेंगे इसे तो 3.732h आ जाएगी और इधर 10 into और root 3 की value यहां से हम लोग रख लेंगे ओके तो h की जो हमारी value निकलेगी कुछ इस टाइप से निकलेगी और अगर हम लोग इसे solve करेंगे तो हमारी जो answer आ जाएगी 4.64 meter answer आ जाएगी मतलब जहां तक bend की उसकी height 4.64 meters आ गई hope guys आपको हमारा ये भी वीडियो लेक्टर पसंद आया होगा और अच्छा लागा अगर समझने में कोई परशानी होती है तो नीचे comment box में जड़ लिखें मैं आपके सुदूर करने का प्रयास करूंगा और अगर आपको हमारे वीडियो लेक्टर पसंद आया तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स दोस्तों